तो स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जिसमें बात करने वाले हैं coast guard D B stage three. क्योंकि आपको पता है कि यांत्रिक का हो गया, जी डी वालों का भी हो गया ज्वाइनिंग, बट डी बी का भी नहीं हुआ है। और इनका कब होगा, डी बी का एडमिट कार्ड कब आएगा, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है डी बी का एडमिट कार्ड कब आएगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट कहाँ और कैसे बनेगा। और सबसे ज़्यादा बहुत से इंपॉर्टेंट ये बात होता है कि बहुत से बच्चों को यही नहीं पता है कि मेरिट आया है कि नहीं। मेरिट ऑलरेडी आ चुका है, क्योंकि आपको स्टेज थ्री का short listed for stage three वहाँ पर लिखा आ रहा होगा। अगर आपके लिखा आ रहा है तो आपका हो गया है, आप निश्चिंत रहिए। आपको जाना है मेडिकल के लिए, मतलब कि फाइनल के लिए। और आप अपना डॉक्यूमेंट क्या करना है, कैसे करना है, यहाँ पे देख सकते हैं। हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं, A to Z doubt clear करेंगे, डॉक्यूमेंट कहाँ और कैसे बनेगा सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। और डी बी का एडमिट कार्ड कब आएगा ये भी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा, आपका डाउट यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्लियर होने वाला है। बाई चांस कोई डाउट बच जाता है कोस्ट गार्ड के रिगार्डिंग, नेवी एयरफोर्स के रिगार्डिंग, तो आप कॉमेंट सेक्शन में आस्क करिए, फिर डायरेक्ट मैसेज करिए seven five six three eight three zero one four six पे। अगर बाई चांस व्हाट्सएप पे रिप्लाई ना करें तो डायरेक्ट आप इस पे कॉल कर लीजिएगा, इनकमिंग चालू करा दिया है मैंने। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और चैनल पर फर्स्ट टाइम इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट आए सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। टेलीग्राम और व्हाट्सएप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, सो वहाँ पर ऐड होना नहीं भूलेगा, वहीं पर हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट करते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब बात कर लेते हैं डी बी का एडमिट कार्ड कब आएगा, यहीं पे बता देते हैं डी बी का एडमिट कार्ड। देखिए डी बी का एडमिट कार्ड अब तक तो आ जाना चाहिए था, क्योंकि आपको पता होगा कि जी डी वाला जो था जी डी वाला जो था वो जी डी का ग्यारह तारीख को जनवरी में आपका आ गया था, चौदह तक फॉर्म भरा गया था, ग्यारह तारीख को आ गया था ऑलरेडी मैं उसका फाइनल कि क्या क्या होगा, मतलब कि एडमिट कार्ड वगैरह भी उसी दिन आ गया था। और डी बी का आपका अब तक आ जाना चाहिए था, बट अभी तक नहीं आया। बट मैं आपको बता देता हूँ कि होली से पहले पहले, मतलब कि ज़्यादा चांस है कि दो से तीन दिन के अंदर आ जाएगा आपका, दो से दो से तीन दिन के अंदर आपका आ जाएगा। अगर दो से तीन दिन मतलब फुल चांस है कि आएगा ही आएगा, आपको एडमिट कार्ड आ जाएगा। और आपका, और मैं बता दूं, यहीं पे आपको बता देता हूं आपका ज्वाइनिंग कब होगा, मतलब कि ज्वाइनिंग कब कराया जाएगा। बहुत से बच्चे को कन्फ्यूजन है कि ज्वाइनिंग कब कराया जाएगा। तो ज्वाइनिंग आपका कहाँ पे कराया जाएगा, मतलब चिल्का पे, और कब कराया जाएगा, अप्रैल में। अप्रैल में आपको चांस है कि फर्स्ट वीक में करा लिया जाए, चांस है कि दस तारीख के पहले पहले आपका ज्वाइनिंग करा लिया जाएगा। और क्योंकि ग्यारह तारीख को है एम आर वालों का भी, तो आपका दस तारीख से पहले पहले करा लिया जाएगा, या फिर मतलब ज़्यादा लेट होगा तो पंद्रह तारीख, पंद्रह तारीख से पहले पहले आप समझ लीजिए कि आपका फुल मतलब कंप्लीट हो जाएगा आपका ज्वाइनिंग वगैरह। उसके बाद मेडिकल वगैरह करा जाएगा और आपका लास्ट फाइनली मतलब लास्ट तक आपका मेडिकल मतलब कि वो क्या बोलते हैं आपका ज्वाइनिंग जो है प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपका ट्रेनिंग वगैरह स्टार्ट कर दिया जाएगा। और मैं बात कर लेता हूँ अब डॉक्यूमेंट कहाँ और कैसे बनेगा। तो डॉक्यूमेंट के लिए बात करें तो बहुत से बच्चे कन्फ्यूज़ है कि डॉक्यूमेंट अभी तैयार करें कि एडमिट कार्ड आ जाए तब तैयार करें। तो मैं आपको बता देता हूँ, जब भी एडमिट कार्ड आएगा, मतलब कि एडमिट कार्ड आएगा, आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा।
मतलब कि बहुत कम समय आपके पास बच गया है। अगर आपने अभी तक डॉक्यूमेंट तैयार नहीं किया है तो बहुत कम समय है आपके पास। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि बाद में आप परेशान होइएगा, बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं बच्चे। पिछली बार भी जी डी वाले भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। तो डॉक्यूमेंट कहाँ और कैसे बनेगा ये सारा कुछ डिटेल में मैंने बता रखा है। कहाँ पे बता रखा है, एक कोस्ट गार्ड का आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा डॉक्यूमेंट के नाम से, डी बी, जी डी और यांत्रिक स्टेज थ्री के नाम से वहाँ पे बना रखा है डॉक्यूमेंट का स्टेज थ्री प्लेलिस्ट है। सो वहाँ पे देख लीजिएगा। उसमें मैंने आपको डी बी का बात कर ले या फिर जी डी का बात कर ले या फिर यांत्रिक का बात कर ले, तीनों का जो डॉक्यूमेंट है वो लगभग सेम है। डॉक्यूमेंट जो है सेम है, बस वही एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। यांत्रिक से तो डिप्लोमा वगैरह बढ़ जाएगा, अगर आपने जी डी से किया है, जी डी वाला है तो आपका ट्वेल्थ वाला बढ़ जाएगा, अगर आप सिर्फ मैट्रिक वाले हैं तो सिर्फ टेंथ वाला होगा। और बाकी का डॉक्यूमेंट जो है attestation form, willingness certificate, particular sheet वगैरह सब कुछ वैसा ही सेम है। और उस पर बहुत से बच्चे ये भी कंफ्यूज हैं कि आपका जो है वो वाला कौन सा, जो आपका रिक्रूट पार्टिकुलर सीट और एक है विलिंगनेस सर्टिफिकेट, वो कब और कैसे भेजना है। तो आपका एडमिट कार्ड आएगा तो इसी पर लिखा आएगा कि कब आपको भेजना है। तो उसके लिए आप निश्चिंत रहिए कि आपको कैसे भेजना है, कब भेजना है। जब आएगा तो मैं आपको डिटेल में डिस्कस करूंगा। अब बात करना है डॉक्यूमेंट कौन कौन सा तैयार करना है, कौन कौन सा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। तो डॉक्यूमेंट आपका है पुलिस वेरिफिकेशन, कई बार मैं बता चुका हूँ बट बच्चे कन्फ्यूज है। पुलिस वेरिफिकेशन आप करा लीजिए, ये सिक्स मंथ वैलिड रहता है, आपका काम हो जाएगा। फुल चांस करिएगा कि आपका ऑफलाइन बन जाए, क्या ऑफलाइन बन जाए, ऑफलाइन नहीं बनेगा तो आप जाके ऑनलाइन बनवाइएगा, ओके। और ये ध्यान रखिएगा एस पी से बने तो ज़्यादा बेहतर है, दूसरे से नहीं, एस पी से, ओके। और उसके बाद बात कर लेते हैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट। ये दो ऐसे सर्टिफिकेट हैं जो आपको महीना दिन भी लग सकता है बाई चांस, अगर आपका सिस्टम हो, मतलब कि वहाँ का सिस्टम का कुछ प्रॉब्लम हो गया तो वो महीना दिन भी खींच सकते हैं। तो आपको ज़्यादा बेहतर रहेगा कि आप अभी से अप्लाई कर दीजिए अगर आपने नहीं किया है तो। और जिन्होंने बनवा लिया है जनवरी फरवरी में उनका टेंशन नहीं है, वो उनका ठीक है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट और पुलिस वेरिफिकेशन, ये दो ऐसे सर्टिफिकेट है जिसको आप जल्द ही बनवा लीजिए। और बाकी का जो डॉक्यूमेंट है मैं आपको, आप चाहिएगा तो दो दिन में मैं आपको तैयार करवा दूंगा। और मैं दिखा देता हूँ वो प्लेलिस्ट भी वगैरह, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं coast guard regarding doubt session वगैरह भी यहाँ पे है और मैं आपको प्लेलिस्ट दिखा देता हूँ। ये देखिए coast guard D B G D यांत्रिक स्टेज थ्री डॉक्यूमेंट, ये वाला इसमें तीस वीडियो है, उसमें सारे डॉक्यूमेंट मैंने क्लियर कर रखे हैं। थोड़ा सा मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं कोस्ट गार्ड का ये विलिंगनेस सर्टिफिकेट है और इसमें सारा कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट और ये attestation form, police verification, character certificate कैसे बनवाना है, कहाँ बनवाना है, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो है भी है, recruit particular sheet, parental consent, declaration of family undertaking, उसके बाद है नो क्लेम रिस्क अंडरटेकिंग, उसके बाद है यो ये वाला है और ये डॉक्यूमेंट है कुछ। और आपको ये देख लीजिए, ध्यान देना है, recruit particular sheet, permanent retirement, account number क्या है, हाउस वाइफ किट वगैरह सब कुछ यहाँ पे, चिकन पॉक्स वैक्सीन लेना है नहीं लेना है, covid nineteen R T P C R report, और यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ रिव्यू वगैरह भी आपको मिल जाएगा सिलेक्टेड स्टूडेंट के। सो आप ज़रूर चेकआउट इस पर कर लीजिएगा। इसमें थर्टी वीडियो है, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है। तो ये ज़रूर प्लेलिस्ट देखिएगा, इसमें सारे डॉक्यूमेंट मैंने ए टू जेड डिस्कस किया है, मतलब कि स्टेप बाय स्टेप जैसे बच्चों को पढ़ाया जाता है ना हाथ पकड़ के क ख ग वैसे करके मैंने इसमें सारा कुछ बता रखा है, कौन सा डॉक्यूमेंट कब और कहाँ और कैसे बनवाना है। तो चलिए, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।